नमस्कार, मैं हूँ Pankaj Mathpal और आज इस video में मैं दूँगा आपके कुछ सवालों के जवाब। तो शुरू करते हैं ये कार्यक्रम और लेते हैं कुछ सवाल। पहला सवाल जो मैं ले रहा हूँ, ये पूछा है प्रभात कुमार ने। प्रभात जी, आपने कहा है कि आपके पोर्टफोलियो में चार फंड्स हैं, लेकिन आपने नाम दिए हैं सिर्फ तीन के, एक S B I small cap fund है, एक S B I mid cap fund है और एक Parag Parikh flexi cap fund है। और फ्लेक्सी कैप में टू थाउजेंड रुपीज़ की एस I P चल रही है और मिड और स्मॉल कैप में वन वन थाउजेंड रुपीज़ की आप एस I P कर रहे हैं। तीनों ही फंड्स अच्छे हैं और आप कह रहे हैं कि आप चाहते हैं कि अब आप क्योंकि ग्रो ऐप में के थ्रू आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो आप चाहते हैं कि यहाँ से निकल के आप किसी एडवाइज़र के थ्रू इन्वेस्ट करें, तो बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल यदि मेरी राय मैं दूं इन फंड्स पर तो मैं कहूँगा कि यदि आपका नज़रिया लॉन्ग टर्म है, आप सात आठ साल या उससे लंबे समय के लिए निवेशित रहना चाहते हैं, एस I P करना चाहते हैं, तो ये तीनों ही फंड्स अच्छे हैं, आप इन्हें बने रहिए। यदि आपका नज़रिया पाँच साल के आसपास है तो आप स्मॉल कैप में एस I P रोक सकते हैं और फ्लेक्सी कैप में अमाउंट को बढ़ा सकते हैं, तो ये अच्छा रहेगा। लेकिन फंड्स ये अच्छे हैं, तो फ़िलहाल के लिए यदि आप यहीं पर बने रहें, एस I P continue करें तो भी कोई दिक्कत नहीं दिखाई दे रही है मेरे हिसाब से। बाकी mutual funds में अप्स एंड डाउन्स या इक्विटी मार्केट्स में जो हम बात करते हैं उतार चढ़ाव की, वॉलेटिलिटी की, वो तो हमेशा एक आशंका बनी रहती है। लेकिन लॉन्ग टर्म में आप इक्विटी से अच्छे रिटर्न्स की उम्मीद कर सकते हैं। तो all the best to you. बढ़ते हैं आगे, लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है अंकेश मिश्रा ने। और आपने पूछा है कि 10 लाख रुपए यदि आज की स्थिति में लमसम इन्वेस्ट करने हो तो कहाँ करने चाहिए। डिपेंड करता है कि आपको कितने समय के लिए करना है, आपका investment होराइजन क्या है और आपका रिस्क एपेटाइट कैसा है, कितना रिस्क आप ले सकते हैं। यदि आप बाजार के उतार चढ़ाव का रिस्क ले सकते हैं और लंबे समय के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इस वक्त पर लार्ज कैप फंड्स में इन्वेस्ट करना सही होगा और साथ ही डायनेमिक असेट एलोकेशन फंड या जिसे हम बैलेंस एडवांटेज फंड के नाम से जानते हैं, और साथ ही मल्टी असेट एलोकेशन फंड्स, इनमें इन्वेस्ट किया जा सकता है। मल्टी असेट एलोकेशन में ICICI Prudential multi asset fund एक अच्छी चॉइस हो सकती है। और साथ ही यदि हम बात करें बैलेंस एडवांटेज फंड की, तो बैलेंस एडवांटेज फंड में ICICI Prudential balance advantage fund, Mirae asset balance advantage fund, ये फंड्स आप चुन सकते हैं। थोड़ा सा जोखिम यदि आप ज़्यादा ले सकते हैं इस कैटेगरी में भी, मतलब ऐसा नहीं कि सभी फंड्स एक, एक जैसे हैं, तो क्योंकि कुछ फंड्स ऐसे हैं जो काउंटर सिक्लिकल होते हैं, कुछ फंड्स प्रो सिक्लिकल होते हैं। तो बैलेंस एडवांटेज फंड की कैटेगरी में H D F C balance advantage fund भी कंसिडर किया जा सकता है। और उसके अलावा जैसा मैंने कहा कि large cap fund, large cap fund में आप Axis Nifty hundred index fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये फंड सही रहेंगे। यदि आपका नज़रिया पाँच साल या उससे अधिक का है तो इन फंड्स में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। दूसरी बात, हालाँकि आपने कहा कि लमसम में इन्वेस्ट करना है, पर मैं कहूँगा कि आप चाहें तो एक ही दिन इन्वेस्ट ना करें, उस पैसे को आप तीन चार इंस्टॉलमेंट में डिवाइड करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये एक सही रणनीति हो सकती है। अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ पूछा है मिस्टर बी आर जे ने, और आपने कहा है कि मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के मार्केट लिंक प्लान में इन्वेस्ट करना सही रहेगा या फिर Mutual Fund में? और आपने भी कहा है कि लाइफ इंश्योरेंस में इन्वेस्ट करेंगे तो रिटर्न्स पर टैक्स नहीं लगेंगे। लेकिन मैं कहूँगा कि आप इंश्योरेंस और investment को मिक्स मत कीजिए। investment के लिए म्यूचुअल फंड्स बेहतर होंगे। जहाँ तक टैक्स का सवाल है, यदि आप म्यूचुअल फंड्स में यूनिट्स को रिडीम करेंगे लॉन्ग टर्म में तो long term capital gain tax applicable होगा टेन परसेंट के रेट से कैपिटल गेन पर। लेकिन यदि हम देखें कि इंश्योरेंस पॉलिसीज़ में जो चार्जेस लगते हैं, उसके मुकाबले जो आपके म्यूचुअल फंड्स के रिटर्न्स हैं, वो उससे बेहतर हो सकते हैं। यानी कि टैक्स पे करने के बाद भी जो पोस्ट टैक्स रिटर्न्स होंगे, वो इंश्योरेंस प्लान के रिटर्न से बेहतर हो सकते हैं। तो मेरे हिसाब से तो आपको म्यूचुअल फंड्स में ही इन्वेस्ट करना चाहिए। बाकी आप आ, अपने हिसाब से, क्योंकि पैसा अल्टीमेटली आपका है, डिसीजन आपको लेना है। लेकिन यदि मैं बात करूँ तो मुझे लगता है कि कई कारण हैं इसके, बहुत सारी बातें इस पर हो सकती हैं। लेकिन आपको इंश्योरेंस लेना है तो टर्म इंश्योरेंस पॉलिसी लीजिए और investment करना है तो आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से, अपने investment होराइजन के हिसाब से आप Mutual Fund में कई चॉइसेस हैं और आप सही स्कीम का चुनाव कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है रवि बाजबाले ने। रवि जी, आपने कहा है कि आप 20 से 25 साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं और आपका टारगेट है वन करोड़ रुपीस और उसके लिए कुछ स्कीम्स में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। पहली बात मैं कहूँगा कि पच्चीस साल के नज़रिए से वन करोड़ का टारगेट बहुत छोटा है, क्योंकि आप जानते हैं समय के साथ महँगाई बढ़ती है और महँगाई की वजह से पैसे की वैल्यू कम हो जाती है। आज से 25 साल के बाद एक करोड़ रुपए आज के लगभग 24 लाख के आसपास होंगे। तो इसके लिए पहली बात तो यह है कि आपको टारगेट बढ़ा लेना चाहिए। दूसरी बात, यदि आप यहाँ पर छः हज़ार रुपये की एसआईपी कर रहे हैं तो यदि मैं बारह परसेंट का सी ए जी आर एज्यूम करूँ तो बेशक 25 साल में आप एक करोड़ रुपए बना सकते हैं। लेकिन जैसा मैंने कहा कि एक करोड़ रुपए काफ़ी नहीं होंगे, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपने शुरुआत अच्छी की है, आप स्टेप अप कीजिए। अगर हो सके तो टेन परसेंट से हर साल अपने investment अमाउंट को बढ़ाते रहिए। और यदि आप ऐसा करते हैं, क्योंकि समय बहुत लंबा है आपके पास, और यदि 25 साल में आप देखेंगे 10 परसेंट का स्टेप अप करते हैं तो वहीं ये अमाउंट जो है, जो पहले वन करोड़ बन रहा था, स्टेप अप के साथ करीब दो करोड़ छत्तीस लाख बन सकता है। और 25 साल में तो आपकी इनकम कई गुना बढ़ेगी। तो जब जब आपकी इनकम बढ़ती जाए, आप 10 परसेंट ही नहीं, उससे ज़्यादा आप इन्वेस्ट करते रहें, टॉप अप करते रहें, तो आपको एक करोड़ नहीं बल्कि कम से कम पाँच करोड़ रुपए इकट्ठा करने चाहिए या उससे भी ज़्यादा का गोल आपका होना चाहिए। और जहाँ तक स्कीम्स का सवाल है तो सभी स्कीम्स आपके पोर्टफोलियो में अच्छी हैं और आपका जो एलोकेशन है विद इन द schemes वो भी ठीक है। आ, तो मेरे हिसाब से आप इसके साथ बने रहिए। All the best to you. अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ, ये पूछा है कृपाल साहू ने। कृपाल जी, आपने कहा है कि आपने ICICI Prudential multi asset fund और ICICI Prudential India opportunity fund में एक एक लाख रुपया लमसम इन्वेस्ट किया है और अब आप दो लाख रुपये और इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कहाँ करना चाहिए? देखिए, पहली बात यह है कि कितने समय के लिए आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं उसके आधार पर आप तय कर सकते हैं। नज़रिया बहुत छोटा हो तो फिर आप डेट फंड्स या फिर कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन लंबी अवधि की यदि बात करें और आपको आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो कैपिटल अप्रिसिएशन हो तो ऐसे में फिर इक्विटी फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए, पर नज़रिया आपका पाँच साल का कम से कम होना चाहिए। यहाँ पर एक कैटेगरी होगी बैलेंस एडवांटेज फंड की, उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो बैलेंस एडवांटेज फंड की कैटेगरी में आप मेरे असेट बैलेंस एडवांटेज फंड या H D F C balance advantage fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और साथ ही आपने already ICICI Prudential multi asset fund में इन्वेस्ट किया हुआ है, उसमें आप थोड़ा अमाउंट और बढ़ा सकते हैं, उसे टॉप अप कर सकते हैं। और साथ ही एक लार्ज कैप फंड भी आप ऐड कर सकते हैं। लार्ज कैप के लिए आप Motilal Oswal large cap fund को चुन सकते हैं। तो ये कुछ फंड्स हैं जिनमें आप अपना जो दो लाख रुपए है उसे डिवाइड करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन नज़रिया यदि आपका पाँच साल या उससे अधिक का है तभी इन फंड्स का आप चुनाव करें। और अब लेते हैं आज आखिरी सवाल जो पूछा है किशोर मानिक ने। किशोर जी, आपने कहा है कि आपको दस लाख रुपए इन्वेस्ट करने हैं दस साल के लिए और कुछ फंड्स के नाम चाहिए, तो क्योंकि आपका नज़रिया जो है टेन इयर्स का है उसके हिसाब से मैं कहूँगा कि आप चार फंड में डिवाइड करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक लार्ज कैप फंड आप अपने पोर्टफोलियो में रखिए। लार्ज कैप के लिए आप इंडेक्स फंड को चुन सकते हैं। Axis Nifty hundred index fund में आप इन्वेस्ट कीजिए। साथ ही एक मल्टी कैप फंड में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं और मल्टी कैप फंड में कोटक मल्टी कैप फंड एक अच्छी चॉइस हो सकती है। साथ ही एक large and mid cap fund को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। लार्ज एंड मिड कैप के लिए आप Motilal Oswal large and mid cap fund को चुनें और एक मल्टी एसेट फंड भी आप अपने पोर्टफोलियो में शामिल करें। मल्टी एसेट फंड के लिए ICICI Prudential multi asset fund एक अच्छी चॉइस है। तो जैसा आपने कहा कि टेन ईयर्स के लिए आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उस हिसाब से ये फंड सूटेबल हो सकते हैं। लेकिन मार्केट में आ, हमने अच्छी तेज़ी देखी है और जो वैल्यूएशंस हैं वो भी इस वक्त पर थोड़े से एक्सपेंसिव हैं और एक्सपेंसिव लग रहे हैं। तो ध्यान रहे कि आ, मार्केट की गिरावट में आ, आपको घबराना नहीं है, लॉन्ग टर्म तक टिके रहेंगे तभी आपको फ़ायदा होगा। और पैसों को एक साथ इन्वेस्ट करने की बजाय आप थोड़ा स्टैगर्ड मैनर में करें तो आपका जो रिस्क है मार्केट के उतार चढ़ाव का वो थोड़ा कम हो सकता है। All the best to you. तो आज मैंने इस video में आपके कुछ प्रश्नों के उत्तर दिए और मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आ, आपके जो भी सवाल या सुझाव हों आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, अगले video में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you, जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।